अरे क्या हुआ, ये keyboard पे उंगली क्यों पटक रही हो?
अरे ये keyboard काम नहीं कर रहा, मुझे कुछ ज़रूरी काम करना है।
बस इतनी सी बात। computer में इसका एक सॉल्यूशन है। अगर आपका keyboard ख़राब हो गया है तो टेम्परेरी बेसिस पे जब तक आपका नया keyboard नहीं आ जाता तब तक आप computer के इनबिल्ट keyboard से भी टाइप कर सकते हो। देखो, मान लो अगर आपका keyboard ख़राब हो गया है या कुछ कीज़ काम नहीं कर रही हैं तो आपको सिंपल जाना है स्टार्ट बटन पर। चाहे आप windows 10 में काम कर रहे हैं, चाहे आप काम कर रहे हैं windows 7 में, चाहे आप काम कर रहे हैं windows 8 में या 11 में, सभी में ये फीचर दिया गया होता है। यहाँ से आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करने की ज़रूरत होगी। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि इस समय मेरा keyboard ख़राब है और वो काम नहीं कर रहा, तो अब मैं माउस से ही अपने keyboard को खोजूंगा, ऑन स्क्रीन keyboard को। तो यहाँ पे आपको windows ईजी ऑफ एक्सेस मिलेगा और यहाँ पे आपको दिख जाएगा ऑन स्क्रीन keyboard. अब देखो, इस keyboard में ना बहुत सारे फीचर्स हैं जो आपके computer के keyboard में दिए गए हैं। बहुत सारे लोग इसको टच स्क्रीन पे भी लगा के रखते हैं, जहां पे आप keyboard को अटैच नहीं करते हो कि टच स्क्रीन अगर आपके पास मॉनिटर है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये कितना यूजफुल है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो मानो मैंने यहाँ पे एम एस वर्ड ओपन कर रखा है और मुझे छोटा मोटा कुछ लिखना है, तो मैं यहाँ पे कोई भी वर्ड टाइप करूंगा तो ये मुझे पहली चीज़ तो सजेशन दे देगा कि आप क्या लिखना चाह रहे हो। जैसे मैंने जी डबल ओ लिखा तो उसने गुड नाइट गुड बाय जैसे यहाँ पे मुझे बहुत सारी चीज़ों के बारे में पहले ही बता दिया। इसके अलावा अगर आप कंट्रोल के साथ में कुछ चीज़ें दबाते हो, आप जैसे क्वेश्चन करोगे कि सर आप ऑन स्क्रीन keyboard में किसी भी बटन को कैसे प्रेस करके रखेंगे, जैसे कंट्रोल सी हो गया, कंट्रोल we हो गया, तो सिंपल आप किसी भी वर्ड को सेलेक्ट करो, यहाँ से कंट्रोल बटन को क्लिक करो और उसके साथ में दूसरा बटन प्रेस कर दो, तो ऑलरेडी यहाँ पे जो कंट्रोल बटन है वो वर्क करना शुरू कर देगा। और यहाँ पे आप मानो अब ये मुझे पेस्ट करना है तो कंट्रोल we paste हो गया। तो ये बिल्कुल उसी तरह से काम करता है जैसे आपका फिजिकल keyboard काम करता है। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस और दिए गए हैं, जैसे यहाँ आप देख रहे हो कि ये फेड का ऑप्शन है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये हल्का सा फेड हो जाएगा और आपकी स्क्रीन आपको दिखने लग जाएगी। इस पर दोबारा से क्लिक कर दोगे तो ये आपको विजिबल होने लग जाएगा। ऑप्शंस पे जब आप चले जाओगे तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको मिलेंगी, जैसे टर्न ऑन न्यूमेरिक कीपैड। अगर ये न्यूमेरिक कीपैड आपको नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और न्यूमेरिक कीपैड आपको दिखना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिया गया है डॉक वाला, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो जो आपका keyboard है वो आपकी पूरी स्क्रीन के नीचे जो डॉक है आप, तो वहां जाके ये अटैच हो जाएगा और दोबारा इस पर क्लिक करोगे तो आपका keyboard वहां से डिटैच हो जाएगा। आप जहां चाहे वहां इसको इस्तेमाल कर सकते हो।
ये तो सचमुच काम की जानकारी है। और अगर मान लो कभी माउस खराब हो गया तो?
अगर किसी कंडीशन में माउस ख़राब हो जाता है या तुम किसी ऐसी जगह ट्रैवल कर रहे हो जहाँ पे बहुत वाइब्रेशन है या आपके हाथ में चोट लगी है और आप अपने माउस को ठीक से ऑपरेट नहीं कर पा रहे हो, उस कंडीशन में भी आप अपने keyboard को माउस बना सकते हो और भाई आसानी के साथ में keyboard से ही माउस का काम ले सकते हो।
तो आपको दबाना है अपना लेफ्ट साइड का ऑल्ट और शिफ्ट बटन और उसके साथ में आपको प्रेस करना है नम लॉक को। जैसे ही आप प्रेस करेंगे एक बीप की साउंड होगी और यहाँ पर आपका एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा होगा do you want to turn on mouse keys.
तो यहाँ पर आपको करना है येस, और जैसे ही आप येस करेंगे तो नीचे देखेंगे टास्क बार में यहाँ पर एक माउस की का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब इसको हम थोड़ा सा डबल क्लिक करके देख लेते हैं कि हमें कौन-कौन से ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं। जब हमने माउस की एक्टिवेट की तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ये अनेबल हो गया। इसके नीचे यहाँ पर जो शॉर्टकट है keyboard का, अगर बाई चांस आप इसे डिसेबल करना चाहते हो तो यहाँ से टिक हटा दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि कोई गेम खेलते समय या कोई keyboard का शॉर्टकट यूज़ करते समय आपकी माउस की अनेबल हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलती है पॉइंटर स्पीड, जिसमें कि टॉप स्पीड दी गई है और एक्सेलरेशन दिया गया है, और इन दोनों को आप अपनी मर्जी के हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। और इसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है hold down control to speed up and shift to slow down. इसका मतलब ये है कि आप अपने keyboard की कंट्रोल और शिफ्ट की से अपने माउस की स्पीड को भी मेंटेन कर सकते हैं। इसके बाद हमें ऑप्शन मिलता है use mouse key when num lock is on और ऑफ। अब यहाँ पर ये जो ऑप्शन है ये आपको बड़ा सोच समझ के चूज़ करना है, क्योंकि माउस की एक्टिवेट तब रहेगी जब नम लॉक ऑन होगा, और अगर नम लॉक ऑन होते समय माउस की एक्टिवेट रहेगी तो आपके जो नंबर की के बटन है वो काम नहीं करेंगे। तो इसमें से सबसे बढ़िया ऑप्शन ये है कि आप यहाँ पर ऑफ को चूज़ करें, क्योंकि अगर आपका नम लॉक ऑफ रहेगा तो आप नंबर बटन पे काम नहीं कर पाएंगे, और अगर ऑन कर देंगे तो माउस की अपने आप डिसेबल हो जाएगी और आप नंबर की का इस्तेमाल कर पाएंगे। यहाँ से हम इसे ऑफ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से इसे अप्लाई कर देते हैं। अब चूंकि माउस की अनेबल हो चुकी है तो हमारे keyboard का जो नम लॉक पैड है वहाँ से ये काम करेगी। अब आपको यहाँ पर गौर करना है, क्योंकि हमने वहाँ पर नम लॉक ऑफ करने पर माउस की को एक्टिवेट किया था, तो आपका नम लॉक ऑफ है या नहीं, तो अगर ऑन है तो उसको ऑफ कर लीजिए। अब आप देखिए कि आपके जो बीच के सारे नंबर्स हैं, यानी one two three four five six seven eight nine, ये सारे नंबर आपके माउस के कर्सर को मूव कराने के लिए हैं। अगर हम 8 प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर जो है ऊपर की तरफ जाएगा, अगर 2 प्रेस करते हैं तो नीचे की तरफ आएगा, अगर 4 प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर लेफ्ट में जाएगा और 6 प्रेस करते हैं तो राइट में जाएगा। अब जो बाकी के कॉर्नर्स हैं उनमें कैसे जाएगा, जब आप 9 प्रेस करेंगे तो कर्सर ऊपर भी जाएगा और राइट में भी जाएगा, और 7 प्रेस करेंगे तो आपका कर्सर ऊपर जाएगा और लेफ्ट में जाएगा। इसी तरीके से 1 और 3 भी काम करते हैं, यानी ये नीचे जाएगा और लेफ्ट में जाएगा, और 3 प्रेस करने पर ये नीचे जाएगा, राइट में जाएगा। तो ये जो सारे एंगल्स हैं आप माउस को बड़े आराम से यहाँ पर चला सकते हैं। किसी भी बटन को दबाने की कोई ड्यूरेशन नहीं है, आपको जहाँ माउस ले जाना हो आप बड़े आराम से वहाँ पर ले जा सकते हैं।
चलो ये तो ठीक है, लेकिन राइट क्लिक, लेफ्ट क्लिक और डबल क्लिक का क्या?
हाँ बिल्कुल ऐसा हो सकता है। राइट क्लिक, लेफ्ट क्लिक और डबल क्लिक भी इससे की जा सकती है।
आप देख रहे हैं कि माउस में दो क्लिक होती हैं, एक लेफ्ट क्लिक और एक राइट क्लिक। अब लेफ्ट और राइट क्लिक यहाँ पर कैसे काम करती है ये भी समझ लेते हैं। तो आप नीचे देखिएगा आपके माउस के आइकन में जो राइट साइड वाला बटन है वो डार्क है। अब आपके keyboard के नमपैड के ऊपर तीन बटन दिए होते हैं, पहला ऑब्लिक का, दूसरा स्टार का और तीसरा माइनस का। जब आप ऑब्लिक को प्रेस करते हैं तो ये जो की है वो बदल जाती है और राइट से लेफ्ट में आ जाती है, और जब आप माइनस की को प्रेस करते हैं तो ये लेफ्ट से राइट में आ जाती है। तो आप इन दोनों कीज़ को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आपका जो पाँच नंबर वाला बटन है वो काम करता है आपका क्लिक करने का।
तो अगर हमें ये फोल्डर ओपन करना है तो हमें लेफ़्ट क्लिक करनी होगी, क्योंकि हम डबल क्लिक करने के लिए लेफ़्ट की का इस्तेमाल करते हैं हमेशा। तो यहाँ पर आप माउस की को ले जाइए अपने फोल्डर पर और यहाँ पर देखिए सिलेक्शन आपका होना चाहिए लेफ़्ट क्लिक पे। अब आप फाइव बटन को दो बार प्रेस कीजिए और आपका देखिए फोल्डर ओपन हो गया। अगर आपको सिंगल क्लिक करना है किसी फोल्डर या आइकन पर तो आपको फाइव प्रेस करना है, तो इसे आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपको डबल क्लिक करनी है तो आपको प्लस बटन को प्रेस करना है। लेकिन ये करना कब है? जब आपके माउस की में जो डार्क एरिया हो वो लेफ्ट बटन पर हो। अब इस बटन को हम चेंज कर लेते हैं। आप देखिए कुछ इस तरीके से अब जो एरिया है वो बदल गया है। अब वो जो बटन है जो प्रेस होगा वो राइट की जगह लेफ्ट में आ गया। अब जब भी आप फाइव को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो मेन्यू है वो ओपन हो जाएगा, जिससे आप रीनेम वगैरह कुछ भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम सबसे टफ काम आपको करके दिखाते हैं माउस से कि किसी भी चीज़ को आप कैसे ड्रैग करके ले जा सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं एम एस वर्ड की एक फाइल है और मुझे ड्रैग करके ये न्यू फोल्डर टू में ले जानी है, तो मैं इसे कैसे ले जाऊँगा? तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो माउस की क्लिक्स हैं उनको चेंज करूँगा, उसको मैं लेफ्ट क्लिक पे सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद अपने माउस की से इस फाइल पर जाऊँगा और यहाँ से फाइव बटन प्रेस करके इसको सेलेक्ट कर लूँगा। अब इसके बाद अब मुझे इसको पकड़ के ले जाना है। जैसे आप माउस की लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके और इसको ड्रैग करके ले जाते हैं तो आप जीरो बटन को प्रेस करेंगे एक बार, तो ये जो फाइल है वो लॉक हो जाएगी आपके माउस के कर्सर के साथ में। अब आप इसे जहां भी ले जाना चाहें अपने keyboard की सहायता से ले जा सकते हैं और जिस भी फोल्डर में आप इसे ड्रैग करके छोड़ना चाहें वहां ले जाकर आपको सिंपल प्रेस करना है अपने नम लॉक का जो पॉइंट बटन होता है वो। तो एक बार में जो आपकी फाइल है वो आपके फोल्डर में चली जाएगी। फोल्डर को हम फाइव बटन से प्रेस करके ओपन करके देख लेते हैं, यहाँ पर वो फाइल आ गई है। तो ये जो सारा काम हमने किया है यहाँ पर, ये किया है keyboard की मदद से और यहाँ पर हमने इस्तेमाल किए हैं वो सारे पंद्रह बटन।
आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। हम दोनों इस वीडियो में किस लिए हैं, उसका रीज़न ये है कि आप सभी के सपोर्ट से इस चैनल के तीन मिलियन सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं।
आशा करते हैं आपका प्यार और सहयोग ऐसे ही हमारे साथ आगे भी बना रहेगा, इसलिए दोनों आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं।
हम दोनों आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और मैं वादा करता हूं कि आपको इसी तरह से बहुत यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव जानकारी मैं अपने चैनल के माध्यम से देता रहूंगा और इसके बाद से कुछ अपडेट्स आपको मिलेंगे।
और
जैसे मेरे लाइफ में मेरी वाइफ मुझे सपोर्ट करती हैं और आगे आने वाले वीडियोज़ में अब आपके डाउट सेशंस को क्लियर करने के लिए, क्योंकि इनका कहना ये है कि सर आप अकेले अकेले बोलते रहते हो, यूज़र्स के तो कोई क्वेश्चन होते ही नहीं है। तो अब वीडियोस के अंदर आपको जो डाउट्स है ना यूज़र्स की तरफ से, ये क्लियर कराया करेंगी और आगे आपको और भी अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे। तो हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
वंदे मातरम।